हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने Legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको maintenance के ऊपर एक लेटेस्ट Judgement बताने वाला हूं। इसके बाद एक और वीडियो पोस्ट करूंगा, उसमें भी maintenance के बारे में ही आपको एक लेटेस्ट Judgement बताऊंगा। दोस्तों maintenance एक ऐसा ज्वलंत मुद्दा है जिसके अंदर आपको कई बार परेशानी हो जाती है। मीन्स आपको ऐसा लगता है या लीगली कुछ ऐसी सिचुएशन होती है कि आप maintenance देने के लिए लायबल नहीं है, लेकिन बावजूद इसके देखा यह जाता है कि जो ट्रायल कोर्ट होती है वहाँ से कुछ ना कुछ maintenance का ऑर्डर हो ही जाता है। इवन आपको ये बताया भी जाता है, कहा भी जाता है कि भाई आप कुछ भी कर लें, थोड़ा बहुत maintenance तो आपका बंधेगा ही। तो इस सिनेरियो में अगर maintenance बन जाता है और एक्चुअल कंडीशंस ऐसी नहीं है कि आप maintenance पे कर पाओ तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। ऐसे में इस प्रकार के Judgement आपके लिए वरदान साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों आज जो मैं आपको ये Judgement बताऊंगा इसमें हस्बैंड के पक्ष में जो maintenance का ऑर्डर हुआ था उसको पूरे तरीके से कैंसिल कर दिया गया, maintenance को जीरो कर दिया गया। ऐसी दोस्तों कुछ कंडीशंस होती हैं और अगर आप उन कंडीशंस को ठीक से ऑनरेबल कोर्ट के सामने लेकर के आते हो तो कई बार आपका maintenance का ऑर्डर कैंसिल भी हो जाता है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो उन सभी लोगों के लिए जिन पर maintenance के केस चल रहे हैं या फिर आने वाले हैं या जिनके मैट्रिमोनियल विवाद चल रहे हैं, वो इन चीज़ों को अच्छे से समझ लें। और दोस्तों यदि आपको ये चैनल अच्छा लगता हो, इसके वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिलती हो और फ़ायदा मिलता हो तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर भी जरूर क्लिक कर लें ताकि इस चैनल पर आने वाले सभी वीडियोज की निरंतर और सबसे पहले जानकारियां आपको मिल सके। तो दोस्तों ये मामला ऐसा था कि इस मामले में पति ने अपनी तरफ से एनलमेंट के लिए केस फाइल किया था और पत्नी ने अपनी तरफ से interim maintenance के लिए एक पिटीशन फाइल करी थी और ट्रायल कोर्ट ने जो वाइफ को maintenance का ऑर्डर कर भी दिया। अब दोस्तों यहाँ परिस्थिति कुछ ऐसी थी कि जो पति था उसको एक स्ट्रोक आया था जिसके कारण उसकी 75% डिसेबिलिटी हो गई थी न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस के रिगार्डिंग। अब दोस्तों इस वजह से उसे अपने एम्प्लॉयमेंट में भी रेजिग्नेशन देना पड़ा था। अब पति ने अपनी तरफ से एक एप्लीकेशन लगाई जो maintenance ऑर्डर हुआ उसको रिकॉल करने के लिए, और वो जो उसकी एप्लीकेशन थी वो रिजेक्ट हो गई ऑन द बेसिस कि वाइफ ने वहां पे आर्ग्यूमेंट किया कि जो पति है वो अपने इलनेस से रिकवर कर चुका है और करंट टाइम पे वो एक एबल बॉडीड पर्सन है। अब दोस्तों ये मामला हाई कोर्ट में पहुंचा। हाई कोर्ट को निर्णय लेना था कि maintenance का ऑर्डर को रखना है या हटाना है। तो अब हाई कोर्ट ने कैसे इस पर निर्णय लिया? देखिए हाई कोर्ट ने एक चीज़ देखी कि पति के पास जॉब नहीं है, वो अनएम्प्लॉयड है सिंस डिसेबिलिटी, जब से उसको स्ट्रोक पड़ा है, जब से उसको बीमारी आई है उसके बाद से उसने कोई भी काम नहीं किया है। और इतना ही नहीं, हस्बैंड के पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी है जिससे पता चलता है कि वो 75% वर्तमान समय में डिजेबल है। तो ऐसे में उसको एबल बॉडीड पर्सन नहीं कहा जा सकता। मीनवाइल पीछे से वाइफ ने एक और काम किया कि जब maintenance का ऑर्डर हो गया तो उसका एग्जीक्यूशन भी फाइल कर दिया। अब एग्जीक्यूशन फाइल किया तो पेमेंट ना देने की वजह से वहां पे लोअर कोर्ट ने जो है एक वारंट भी उसके खिलाफ पारित कर दिया था।
अब यहाँ पर कोर्ट को डिसीजन लेना था सारी चीज़ों पर, तो कोर्ट ने यह कहा कि भाई उसे एबल बॉडीड मैन तो बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता ऐसी परिस्थितियों में। इसके अलावा हाई कोर्ट ने यह भी देखा कि जो वाइफ है वो वेल क्वालिफाइड है, पढ़ी लिखी है, एमसीए है और उसने बहुत सारे वेरियस स्कूल्स में टीचर की जॉब भी करी है। और ऐसे में कोर्ट ने कहा कि भाई वो एक अर्निंग वाइफ है और अर्निंग वाइफ ना हो तो भी वो कम से कम कैपेबल ऑफ अर्निंग तो है ही। बस इतना कहा कि बच्चे के लिए जो ग्रैंडफादर है वो उसके एजुकेशन और सारी चीज़ों की जो भी बच्चे की नेसेसिटीज है उनकी व्यवस्था करेगा और ये एकमात्र रिलीफ है जो इस मामले में वाइफ को दिया जा सकता है। बाकी वाइफ ने maintenance को एनहेंस करने के लिए भी रिट पिटीशन दाखिल करी थी, उसको भी खारिज कर दिया गया। यानी कि अगर हस्बैंड, इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि अगर जो पति है वो 75% डिजेबल है तो ऐसे में उसको एबल बॉडीड पर्सन नहीं कहा जा सकता। और maintenance देने के लिए ये भी एक कंडीशन है कि एबल बॉडीड पर्सन ही maintenance देगा। तो यहाँ इसी आधार पर पति के ऊपर जो maintenance बना था ये खारिज हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार के निर्णय आते रहते हैं और आपके बहुत काम भी आ सकते हैं। इस प्रकार के मेरे पास भी कुछ क्लाइंट थे जिनके साथ ये डिजेबिलिटी जैसा इशू था, तो वो लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। और दोस्तों इस Judgement का link आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप इस मामले की पूरी जानकारी ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.